Welcome friends to PO Guide tips and tricks. आज हम इस वीडियो में देखेंगे पैन एंड आधार नंबर जो लिंक करना पड़ेगा वो थर्टी फर्स्ट मार्च के अंदर करना पड़ेगा थाउजेंड रुपीज़ पे करके। तो वो हम कैसे घर बैठे कर सकते हैं वो हम इस वीडियो में देखेंगे। फुल प्रोसेस हम देखेंगे कैसे लिंक करना है आपका आपका आधार नंबर पैन से एंड कैसे पे करना है जो थाउजेंड रुपीज़ एंड अगर ऑलरेडी लिंक्ड हो गया है वो स्टेटस हम कैसे चेक कर सकते हैं वो हम फुल डिटेल्स यहाँ पे देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए एंड वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए। तो हम incometax के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। फिर यहाँ पे देखिए लिंक स्टेटस ऑप्शन है होम के अंडर क्विक लिंक्स जो ऑप्शन है, तो हम लिंक आधार स्टेटस जो ऑप्शन है यहाँ से पहले हम चेक करेंगे हमारा आधार नंबर पैन नंबर से लिंक्ड है या नहीं है। तो यहाँ पे हमारा पैन नंबर एंड फिर आधार नंबर डाल के हम यहाँ पे देखिए आधार नंबर डालेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन जो है view link Aadhaar status option enable हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो इसका करंट स्टेटस यहाँ पे दिखाएंगे। तो अगर ये लिंक्ड है तो यहाँ पे दिखाएंगे ये ऑलरेडी लिंक्ड है। तो देखिए ये दिखा रहा है PAN not linked with Aadhaar. तो यहाँ पे एक लिंक भी है, यहाँ पे लिंक, इस लिंक पे हम क्लिक करके हमारा आधार और पैन नंबर हम यहाँ पे लिंक करा सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए एंड अगर वीडियो पसंद आए एंड काम आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। कोई क्वारी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो यहाँ पे हम हमारा पैन नंबर डालेंगे, फिर हमारा जो आधार नंबर है वो आधार नंबर हम यहाँ पे टाइप करके यहाँ पे एंटर करेंगे। तो यहाँ पे हमारा पैन नंबर हम टाइप कर दिया है। फिर यहाँ पे हमारा जो आधार नंबर है वो आधार नंबर यहाँ पे हम एंटर करेंगे। फिर देखिए यहाँ पे नोट्स है, यहाँ पे किस कैसे जो सिटीजन है जिसके लिए पैन आधार मैंडेटरी नहीं है वो एन आर आईज हो सकते हैं, non citizen of India and 80 years के ऊपर जो एजेड पीपल है उसको लिंक नहीं करना है। तो यहाँ पे हम फिर यहाँ पे देखिए वैलिडेट ऑप्शन है, PAN number and Aadhaar number डाल के हम वैलिडेट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे कुछ पेमेंट डिटेल्स, कैसे पेमेंट करना है, कौन सा हेड पे करना है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वन थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करना पड़ेगा एंड फॉर वो जो आधार हेड्स है incometax के वो आधार रिसिप्ट पे उसको हमें पे करना है। तो हम कंटिन्यू टू पे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ई पे टैक्स जो ऑप्शन यहाँ पे देखिए यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे हमारा पैन नंबर जो है फिर से यहाँ पे हमें हमारा जो पैन नंबर है वो यहाँ पे हम हमें एंटर करना पड़ेगा। तो हमारा जो पैन नंबर है वो यहाँ पे हम एंटर करेंगे फिर से।
फिर देखिए यहाँ पे कन्फर्म पैन ऑप्शन है, फिर वही हमारा पैन नंबर जो है यहाँ पे हमें एंट्री करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे जो मोबाइल नंबर है हमारा, इसको वैलिडेट करने के लिए हमारा जो मोबाइल नंबर है यहाँ पे मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो हमारा पैन नंबर हम डालेंगे, फिर कंफर्म पैन नंबर डालेंगे, फिर फ़ोन नंबर डाल के कंफर्म करेंगे। तो आपके मोबाइल नंबर पे जिस मोबाइल नंबर यहाँ पे हम एंटर किए हैं उस पे एक ओटीपी आ जाएंगे। वो जो ओटीपी आएंगे वो 15 मिनट के लिए वैलिड होंगे। तो यहाँ पे हम फिर से हमारा जो ओटीपी मिल, मिला है मोबाइल पे जिस नंबर पे, उस ओटीपी यहाँ पे हम डाल देंगे, फिर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे दिखा रहा है you have successfully verified through mobile OTP. तो हमारा मोबाइल नंबर ओटीपी वेरिफिकेशन हो गया है। फिर हम कंटिन्यू करेंगे पेमेंट करने के लिए। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे देखिए थ्री ऑप्शन है। तो फर्स्ट जो ऑप्शन है एडवांस टैक्स, एडवांस टैक्स का जो ऑप्शन है यहाँ पे हम प्रोसीड करेंगे। फिर यहाँ पे हमारा फिनेंशियल ईयर यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे। तो बाय डिफ़ॉल्ट हम जो नेक्स्ट फिनेंशियल करंट फिनेंशियल है ईयर है वो सिलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पे हम आधार रिसिप्ट 500 जो ऑप्शन है वो ऑप्शन यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करके यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे automatically thousand rupees others payment में ऑटोमेटिक जो अमाउंट है वो यहाँ पे आ जाएंगे। इस अमाउंट को हम यहाँ पे फिर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे न्यू पेमेंट ऑप्शन यहाँ पे आज आ, आ गया है। यहाँ पे आपको net banking, debit card, pay at bank counter, N E F T, R T G S and payment gateway ऐसे करके फाइव ऑप्शन मिलेगा। तो जो बैंक आपको जैसे आपको पेमेंट करना है वो पेमेंट डिटेल्स यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आपका बैंक देखिए यहाँ पे जो बैंक से यही बैंक सब सिलेक्ट कर सकते हैं, या तो और एक ऑप्शन है यहाँ पे आधार बैंक बोलकर आधार बैंक आप सिलेक्ट करेंगे तो और भी कुछ बैंक के नेम यहाँ पे आपको अवेलेबल होंगे। अगर आपका बैंक के नेम यहाँ पे अवेलेबल नहीं है तो आप जो लास्ट वाला फाइव नंबर जो ऑप्शन है वो आप सिलेक्ट करके वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। जो पेमेंट गेटवे है वहाँ पे भी थ्री देखिए हम दिखाएंगे। यहाँ पे हम डेबिट कार्ड सिलेक्ट करके करेंगे। अब पेमेंट गेटवे पे जाके वहाँ पे कोई भी बैंक सिलेक्ट करके यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो हम डेबिट कार्ड से पेमेंट करेंगे तो हमारा पेमेंट ऑप्शन यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे हमारा बैंक का। फिर देखिए कुछ एरर आ रहा है तो हम फिर से ट्राई करेंगे। ये बहुत पोर्टल में कोई प्रॉब्लम हो शायद अभी, तो हम फिर से ट्राई करेंगे। तो देखें पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो ऐसे टर्म्स एंड कंडीशन आएंगे। तो इसको हम एग्री करके सबमिट टू बैंक ऑप्शन पे क्लिक करना है हमें। तो ये ऑटोमेटिकली हमें यहाँ पे वेट करना है। ऑटोमेटिकली ये पेज रीडायरेक्ट हो जाएंगे गेट पेमेंट गेटवे के गेटवे पे। तो यहाँ पे आपको बैक बटन प्रेस नहीं करना है एंड आपको पेज को रिफ्रेश भी नहीं करना है। हम वेट करेंगे, ये ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे आ गया है हमारा डिटेल्स। तो यहाँ पे हमें देखिए proceed to pay using ICICI debit card, हम जो मेथड सिलेक्ट किए थे डेबिट कार्ड से हम पेमेंट कर रहे हैं, तो वो ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो ये पेमेंट गेटवे में आ जाएंगे। यहाँ पे हमें कार्ड नंबर देके इसको वैलिडेट करके पेमेंट करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए एंड हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, यानी कि जो लोग अभी तक PAN and Aadhaar card link नहीं किया है वो इस वीडियो देखकर वो कर सकते हैं खुद। तो यहाँ पे देखिए हम पेमेंट ऑप्शन पे आ गया है। यहाँ पे आपको जो रिजेक्ट रीज़न है यहाँ पे कुछ नहीं डालना है एंड यहाँ पे देखिए mobile number and email ID वो यहाँ पे आपको एंटर, एंटर करना पड़ेगा। तो आपका जो ईमेल आईडी है एंड जो मोबाइल नंबर है, valid email ID and valid mobile number यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा ईमेल आईडी जो है एंड मोबाइल नंबर जो है यहाँ पे हम एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद यहाँ पे हम एंटर कर लेंगे हमारा ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। फिर यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है I have read all the and understood the terms and condition, इसको, इसको आपको चेक करना पड़ेगा। फिर proceed with card payment option पे हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हम प्रोसीड विथ क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये ऑटोमेटिकली देखिए पेज रिडायरेक्ट हो जाएंगे। हम यहाँ पे बैक नहीं करना है, यहाँ पे आपको ब्राउज़र को रिफ्रेश भी नहीं करना है। तो यहाँ पे हम वेट करेंगे इसको आने तक। अगर आपको वीडियो पसंद आए एंड हेल्पफुल लगे, काम आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो यहाँ पे हमारा जो कार्ड नंबर है वो कार्ड नंबर, कार्ड का expiry date and C V V डाल के हम यहाँ पे पे ऑप्शन जो है ये यहाँ पे पे करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए एंड वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो कुछ जानना है तो डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए हम पे ऑप्शन पे क्लिक किया, फिर हमारा जो ओटीपी है हमारा रजिस्टर्ड मोबाइल पे ओटीपी आ जाएंगे। हम ओटीपी डाल के यहाँ पे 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 क्लिक करेंगे। तो हमारा ओटीपी आ गया है, वो ओटीपी हम यहाँ पे डाल के पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये पेमेंट सक्सेसफुली हो गया है। तो देखिए यहाँ पे the payment is made successfully option आ गया है। यहाँ से हमारा जो एडवाइस है वो हम यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे, जो पेमेंट हम किया है, फिर हम रिटर्न कर लेंगे ई, ई पोर्टल फाइल पोर्टल पे। तो यहाँ पे फिर हम चेक करेंगे हमारा पेमेंट हो गया है, लेकिन हमारा आधार एंड पैन नंबर अभी अभी तक लिंक नहीं हुआ है, वो हम लिंक अप कर सकते हैं। पेमेंट पहले आपको करना पड़ेगा थाउजेंड रुपीज़ का। अगर आप पेमेंट नहीं करोगे तो आप इसको आपका आधार एंड पैन नंबर यहाँ पे लिंक भी नहीं कर सकते। तो देखिए यहाँ पे the channel the challan payment is successful. यहाँ पे हमारा जो चालान है वो हम यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएंगे। हम हमें जो पेमेंट किए हैं, जो सक्सेसफुली पेमेंट हुआ है, तो ये डाउनलोड करने के बाद फिर हम देखेंगे कैसे हमें लिंक करना है एंड उसका स्टेटस हम कैसे चेक करेंगे वो भी हम देखेंगे। तो हमें फिर होम पेज पे आ जाएंगे सेम वेबसाइट पे, फिर लिंक आधार जो ऑप्शन है इस पे हम क्लिक करेंगे। फिर हम यहाँ पे हमारा जो आधार एंड पैन नंबर है वो हम यहाँ पे लिंक करेंगे। तो हम यहाँ पे लिंक आधार पे क्लिक करेंगे। होम के अंडर देखिए जो क्विक लिंक्स है इस यहाँ पे आपको क्लिक करके आपको आधार एंड पैन को लिंक करना है। तो पेमेंट हमारा हो गया है। फिर हम यहाँ पे हमारा PAN PAN number and Aadhaar number यहाँ पे हम डाल देंगे। फिर से जो लिंक आधार ऑप्शन है होम के अंडर क्विक लिंक्स पे जो ई फाइलिंग ऑप्शन पोर्टल है, incometax का वेबसाइट है, यहाँ पे जाके आपको ये करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए पेमेंट रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी है, कैसे पेमेंट करना है, आ, तो यहाँ पे आप इसको पढ़ सकते हैं एंड इसको समझ सक समझ करके आप ऐसे कर सकते हैं। तो वैलिडेट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए दिखा रहा है ऑलरेडी हमारा पेमेंट हो गया है एंड जो पैन एंड आधार नंबर का जो लिंकिंग का जो स्टेटस है वो UIDAI को भेज दिया गया है इसको लिंक करने के लिए। तो <clears throat> ऐसे करके फिर देखिए यहाँ पे आपका जो उसको वैलिडेट करके आपके आधार नंबर पे जो नेम है वो सेम नेम यहाँ पे डालना पड़ेगा। फिर आपका जो मोबाइल नंबर है रजिस्टर्ड आधार के साथ वो नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा। यहाँ पे डालने के बाद यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन है, इसको चेक करना है। अगर आपके आधार नंबर पे आधार जो कार्ड है, आधार कार्ड पे आपका डेट ऑफ बर्थ सिर्फ ईयर है, डेट नहीं है, तो आपको वो इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। एंड एंड फिर I agree to validate my Aadhaar maadhaar details, इसको आपको चेक करना पड़ेगा। इसको कंफर्म करके यहाँ पे लिंक आधार जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हमारा जो आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ है वो फुल है, सिर्फ ईयर नहीं है, फुल डिटेल्स है, तो हम यहाँ पे उसको हम छोड़ देंगे, उसको हम सिलेक्ट नहीं करेंगे। फिर I agree to validate my Aadhaar details, इसको क्लिक करके हम यहाँ पे लिंक आधार ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जो मोबाइल नंबर हम डाले थे यहाँ पे, उस मोबाइल नंबर पे एक OTP आएंगे जो कि 15 मिनट यानी कि 15 मिनट के लिए वो वैलिड रहेंगे। वो OTP यहाँ पे डाल के हम वैलिडेट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए your request for Aadhaar and PAN number linking send to UIDAI for validation. तो हमारा आधार लिंक हो गया है।
पैन से। तो हम इसको बाद में जाके जो लिंक स्टेटस है, Aadhaar link Aadhaar status check option है, देखिए यहाँ पे लिंक आधार स्टेटस, यहाँ पे जाके हम इसको चेक कर सकते हैं बाद में ये हुआ या नहीं है। तो हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया। तो ऐसे करके अगर आप अभी तक आपके पैन नंबर आधार नंबर से लिंक नहीं किया है तो आप ऐसे करके incometax के पोर्टल पे जाके, वेबसाइट पे जाके आप इजीली आप घर बैठे आप खुद ही इसको लिंक कर सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए एंड काम आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।